श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं दोस्तों? आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल सही स्वस्थ होंगे। तो आज आपके लिए बहुत ही खास उपाय लेके आई हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले कैसे तरक्की कर सकते हैं, कैसे परीक्षा में अव्वल आ सकते हैं, कैसे परीक्षा क्षेत्र में अगर आपका कोई इंटरव्यू हो रहा है और इंटरव्यू में रह जा रहे हैं, या आपका व्यापार कैसे चलेगा, आपकी नौकरी क्या मिलेगी, या आपके घर में धन लक्ष्मी की कमी हो रही है, आर्थिक समस्याओं से गुजर रहे हैं, या आप जो भी शिखर पे जाना चाहते हैं उसमें कोई ना कोई अड़चन आ रही है और आपके कार्य सफल नहीं हो पा रहे हैं, आप जो बनना चाहते हैं वो चीज़ नहीं बन पा रहे हैं, आप जैसी अपनी लग्जरी लाइफ को जीना चाहते हैं वो चीज़ नहीं कर पा रहे हैं। तो आज ऐसे ही कुछ खास उपाय बताऊंगी। अगर आप भी ऐसे किसी समस्या से गुजर रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे कि धन लक्ष्मी की कमी हो रही है, आर्थिक समस्या से गुजर रहे हैं, व्यापार सही नहीं है, नौकरी सही नहीं है, इंटरव्यू सही नहीं हो रहा है, परीक्षा नहीं हो पा रही है ठीक से, आपकी विवाह अच्छे से नहीं हो पा रहा है, संजोग नहीं बन पा रहे हैं, आपकी कौन सी ऐसी कुंडली में जो ग्रह है वो कौन सा नुकसान दे रहा है या कौन सा आपको दोष लगा हुआ है जिसके कारणवश आप कोई भी कार्य में सफल नहीं हो रहे या आपको सफलता नहीं मिल पा रही है। तो आज ऐसे ही कुछ बताऊंगी। उससे पहले आपको कहना चाहती हूँ, जो भी चैनल पे आते हैं पहली बारी, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन बटन के साथ, कि आने वाले कोई भी राशि जो भी मैं डालूँ और आप वो वीडियो सबसे पहले वॉच कर सकें। और जिन्होंने अब तक मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर लेना। तो आज आपको यही बताने आई हूँ मैं कि क्या खास उपाय ऐसे करें जो कि वृषभ राशि वाले जो भी व्यक्ति होते हैं, जो भी जातक होते हैं, अगर उनको भी ऐसा कुछ नुकसान हो रहा है और उनकी ज़िंदगी और जीवन में कुछ भी बदलाव नहीं हो पा रहा, तो आप ऐसा क्या खास उपाय करें और आपका कैसे भविष्य अच्छा और उज्जवल बने। तो वृषभ राशि में अगर केतु नीच का अगर हो गया है या दुर्लभ प्रभाव आपकी कुंडली में डाल रहा है और आप अत्यंत बहुत ज़्यादा ही दुखी हैं और आपके कष्ट बढ़ते जा रहे हैं और तरक्की बिल्कुल भी हो नहीं पा रही, तो ऐसे व्यक्ति या ऐसे जातक को कुंडली में केतु वृषभ राशि वालों को आपको जरकन या हीरा धारण करना चाहिए। या तो आप चांदी में बनवा कर करें या तो फिर सर्वश्रेष्ठ होता है गोल्ड में बनवा के हीरा या जरकन को धारण करें। इससे आपकी लग्जरी लाइफ होगी। इससे आप जो भी आपको सफलता नहीं मिल पा रही है, चाहे नौकरी में, व्यापार में, या आपका विवाह रुक गया है या आपका इंटरव्यू कोई रुक गया है आपकी कोई भी परीक्षा क्षेत्र में, तो उसमें जो भी अड़चन आ रही है वो एकदम दूर हो जाएगी। आपके हीरा या जरकन की रिंग पहनने से। तो ये चीज़ ज़रूर करें वृषभ राशि वाले, जैसे कि ये मार्च का महीना चल रहा है 2024 में। अगर आपका केतु नीच का है तो किसी की कुंडली में नहीं भी होता तो इसलिए हमेशा कुंडली को सर्च करवा के ही पहनना। तो सर्च करवाए बगैर कुंडली को कोई भी स्टोन धारण नहीं करना चाहिए। कई विद्वान केतु को मिथुन में नीच का मानते हैं। तो कई लोग जो विद्वान होते हैं, जो भविष्य फल देखते हैं या राशि फल आपका देखते हैं, वो जो देखते हुए आपका जो केतु के साथ में मिथुन में बैठा होता है तो वो नीच का मानते हैं। ऐसा होने पर नीलम पहनना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हीरा या जरकन धारण कर सकते हैं। अगर मिथुन राशि में केतु बैठा है और वो नीच का है, उसकी दृष्टि से अगर आप देखते हैं, तब ऐसे में आपको नीलम धारण करना चाहिए। तो इसलिए यही कहना चाहती हूँ कि अपनी कुंडली को सर्च करवा के तभी आप कोई भी स्टोन को धारण करें, नहीं तो उसके साथ अच्छा भला लाभ होने के बजाय आपका कुछ घाटा भी हो सकता है, कुछ नुकसान भी हो सकता है। तो इसीलिए आपको कहा गया है कि अगर आप कुंडली को सर्च करवाना चाहते हैं या रत्नों के बारे में जानकारी चाहते हैं कि आपकी राशि में कौन सा स्टोन लगेगा या आपको क्या प्रभाव वो स्टोन देगा, तो इसके लिए कुंडली को सर्च करवाने के लिए या अधिक जानकारी के लिए संपर्क करने के लिए स्क्रीन पे नंबर दिया गया है। आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल पे बात कर सकते हैं, आपको हर एक जानकारी दी जाएगी और आपको ये भी बताया जाएगा कि स्टोन सबसे बेस्ट कौन सा आपको राशि के हिसाब से पहनना चाहिए या कौन सी धातु में पहनना चाहिए और या कैसे आपको धारण करना चाहिए या उसकी विधि क्या है, उसको अभिमंत्रित कैसे करेंगे। तो ये पूरी जानकारी दी जाएगी आपको, आप उसके हिसाब से राशि स्टोन को पहनें। और अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय जय माँ लक्ष्मी। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप अपने सुझाव कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, बता सकते हैं। आगे फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।